नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। 2024 का रिजल्ट क्या होगा? अगली दिवाली जब मनेगी तो देश का प्रधानमंत्री कौन होगा? नरेंद्र मोदी ही वापस आएंगे या कोई और प्रधानमंत्री बन जाएगा? जिस राम मंदिर में 22 जनवरी के दिन रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी, वो पहली बार जगमग कर रही थी। टेंट में रहने वाले भगवान राम पहली बार दिए की रोशनी से नहाए हुए भवन में मौजूद थे। इससे ज्यादा हिंदू क्या चाहता है? 2024 का मंदिर मार्ग खुल गया है। अयोध्या में योगी ने राम का रथ खींचा तो बाकी काम प्रधानमंत्री करने वाले हैं।
अयोध्या के 51 घाटों पर 24 लाख दीप, इतना भव्य, इतना अद्भुत दीपोत्सव
नैना भीगे भीगे जाए कैसे खुशी छुपाए राम आएंगे, कुछ समझ न पाए कहाँ।
क्या चुनावी सीजन में बीजेपी के लिए जीत का उत्सव लेकर आएगा? ये सिर्फ दीपों की झड़ियां नहीं है। आप 2024 का ट्रेलर देख रहे हैं, ये उसकी पहली पिक्चर है। और जब मोदी योगी की जोड़ी साथ में दिखेगी तो क्या 2024 में रिकॉर्ड बनेगा? गर्व से कहो हम हिंदू हैं। 14 के बाद देश का मूड ही यही है। इन तस्वीरों को देखकर ये थॉट क्लियर हो गया।
अयोध्या करती है आह्वान, घाट से कर मंदिर निर्माण।
ram मंदिर बना तो एक गीत मशहूर हुआ, मंदिर अब बनने लगा है। तो क्या 24 में कौन जीतेगा, अब यह भी दिखने लगा है।
नैना भीगे भीगे जाए कैसे खुशी छुपाए राम आएंगे,
फिर दूसरा गाना आया, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। तो क्या 24 में मोदी ही एक बार फिर से आएंगे? क्या राम ही मोदी को लाएंगे?
कुछ समझ न पाए कहाँ फूल बिछाए राम आएंगे।
तो आपकी ओर से एक ही आवाज आई थी कि योगी जी एक काम करो और मंदिर का, और वही उत्साह की परीक्षा की घड़ी आ चुकी है अयोध्या के लिए, उत्तर प्रदेश वासियों के लिए। इसलिए आप सब मेरे साथ बोलेंगे, बोले सत्य सनातन धर्म की, सत्य सनातन धर्म की, सत्य सनातन हिंदू धर्म की, भारत माता की, भारत माता की, सरयू मैया की, सरयू मैया की, जय श्री राम, जय जय श्री राम।
बात कितने आगे निकल पड़ी है, 24 का रास्ता कितना क्लियर हो चुका है। 22 जनवरी 2024 से आगे दिल्ली वाया अयोध्या का रूट मैप क्या होगा? बीजेपी के लिए अयोध्या क्या है, विरोधी के लिए अयोध्या क्या है? राम तो मोदी के भी हैं, योगी के भी हैं, विरोधी के भी हैं। अयोध्या में भी राम, मध्य प्रदेश में भी राम, राजस्थान में भी राम, तेलंगाना में भी राम, छत्तीसगढ़ में भी राम। मोदी की जुबान पर राम, योगी की जुबान पर राम, राहुल की जुबान पर राम, प्रियंका की जुबान पर भी राम।
सियावर रामचंद्र की, सियावर रामचंद्र की जय। सिया राम, जय सिया राम।
जय श्री राम, जय श्री राम,
जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम।
तभी जब भगवान राम वापस आए वनवास से तो जनता गदगद थी।
क्या मंदिर से ही 24 में तीसरी बार मोदी को MANDATE मिलेगा? अगर हां, तो यह कैसे होगा? क्या अयोध्या की इन तस्वीरों का सीधा इंपैक्ट 23 के चुनावों में पड़ेगा? क्या 24 में भी इसका असर दिखेगा? या फिर राम नाम से चिढ़ने वाले वो विरोधी जो आजकल राम का नाम जप रहे हैं, कट्टर राम भक्त बनकर मंदिर मंदिर, द्वारे द्वारे घूम रहे हैं, प्रभु श्री राम के स्वागत की तैयारियां कर रहे हैं, क्या राम के नाम से उनका काम बनेगा? ये वही विरोधी हैं जो कभी राम के अस्तित्व पर सवाल उठाते थे, ram मंदिर का ताला खुलने को अपनी गलती बताते थे। ये लोग राम को काल्पनिक बता चुके हैं, ram मंदिर के भूमि पूजन के मुहूर्त पर सवाल उठा चुके हैं, ram मंदिर भूमि पूजन के खिलाफ कोर्ट में जा चुके हैं, मोदी को घेरने के लिए बार बार एक ही टेप बजा चुके हैं। विरोधियों के टेप में बोल थे, राम लला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे।
मंदिर वहीं बनाएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। हम कहते जी कब बनाओगे, कहते डेट नहीं बताएंगे।
राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे।
मंदिर वही बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे।
और राम नाम का काम अगर मुमकिन हुआ है तो वो हुआ है मोदी की वजह से। मोदी की रिसर्च ही ऐसी है, वो प्रामाणिक है, विरोधियों की तरह काल्पनिक नहीं।
आवाज दूर दूर तक जानी चाहिए। जय श्री राम।
मोदी के 24 वाले रामबाण को समझने के लिए यह डिकोड करना जरूरी है कि मोदी ने राम मंदिर को 24 का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड कैसे बना दिया है। 19 में मोदी ने ऐसा क्या कर दिया कि हिंदू वोट एकजुट हो गया, मोदी के पीछे खड़ा हो गया। 2014 के लोकसभा चुनाव में जिस बीजेपी को सिर्फ 36% हिंदुओं का वोट मिला था, 2019 आते आते वो नंबर्स तेजी से बढ़ गए और 2019 में 44% हिंदुओं ने बीजेपी को वोट दिया। डाटा को और गहराई से डिकोड करने पर पता चलता है कि 19 में 59% अपर कास्ट हिंदुओं ने मोदी को चुना, 54% ओबीसी हिंदुओं की पसंद मोदी थे, 46% ट्राइबल्स हिंदुओं ने मोदी के नाम पर वोट दिया, दलित समुदाय के 41% हिंदुओं ने भी मोदी को ही चुना। एक और डाटा के मुताबिक 2019 में देश के 54% हिंदू चाहते थे कि मोदी ही देश के प्रधानमंत्री बने। स्टेट वाइज डाटा देखें तो असम के 70%, बिहार के 65%, गुजरात के 67%, कर्नाटक के 58%, मध्य प्रदेश के 60%, महाराष्ट्र के 62%, राजस्थान के 63%, उत्तर प्रदेश के 59%, बंगाल के 57%, दिल्ली के 66%, झारखंड के 64% हिंदुओं ने मोदी के नाम पर एनडीए को वोट दिया। यानी 2014 की ही तरह 2019 में भी मोदी ने हिंदू वोट बंटने नहीं दिया, उल्टे उसमें और ज्यादा इजाफा किया और इसमें राम मंदिर एक बहुत बड़ा फैक्टर था। इसे हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से भी समझना जरूरी है। 1984 के चुनाव में बीजेपी ने सिर्फ 2 सीटें जीती थी। इसके बाद बीजेपी राम मंदिर का मुद्दा लेकर आई। 1989 में राम मंदिर शिलान्यास ने इसे देश का सबसे बड़ा मुद्दा बना दिया और बीजेपी को इसका फायदा नवंबर 1989 के लोकसभा चुनाव में हुआ। 84 में सिर्फ 2 सीटें जीतने वाली बीजेपी को 89 के चुनाव में राम मंदिर के नाम पर 85 सीटें मिल गई। 2009 के चुनाव को छोड़ दे तो बीजेपी साल 1991 के बाद से लेकर अब तक कभी भी 20% वोट शेयर से नीचे नहीं गई है।
14 से पहले का ये वो दौर था जब बीजेपी को आमतौर पर अर्बन मिडिल क्लास हिंदुओं की पार्टी माना जाता था। वोट शेयर 20% पर ही अटका रहता था, लेकिन 2014 के बाद इस 20% को डबल डिजिट में लाने का काम मोदी ने किया।
बोलो सियावर रामचंद्र की, सियावर रामचंद्र की, सियावर रामचंद्र की,
मोदी ने अगड़ा, पिछड़ा, दलित, गरीब सबको अपने साथ जोड़ लिया और इसमें ram mandir एक बहुत बड़ा फैक्टर था। हिंदुत्व की वेव पर सवार होकर 2014 में बीजेपी ने 30% वोट शेयर का आंकड़ा पार किया। 2019 में उस वोट शेयर में और इजाफा किया और हिंदी हार्टलैंड राज्यों को पूरी तरह से अपने पाले में कर लिया। इसे जरा आंकड़ों से समझिए। 1989 से 1991 के बीच जब राम जन्मभूमि का मामला मुद्दा बना, उस वक्त हिंदी बेल्ट में बीजेपी का वोट शेयर 10% बढ़ गया। 2004 से 2009 तक यह वोट शेयर 30% के अंदर रहा, मगर 2014 आते ही हिंदी बेल्ट में मोदी प्लस ram mandir का असर ऐसा हुआ कि बीजेपी का वोट शेयर 14 से 40% पार कर गया और 19 में यह आंकड़ा 50% हो गया। ram mandir का मुद्दा तो हिंदुओं के लिए सालों पुराना था, लेकिन इस मुहिम को रफ्तार 14 में मोदी के आने के बाद ही मिली। उदाहरण के तौर पर बाबरी मस्जिद गिराए जाने के बाद 1996 में देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में जो पहला सर्वे हुआ, उसमें 56% हिंदुओं का मत था कि अयोध्या में राम मंदिर बने। 2002 में 60% हिंदुओं ने मंदिर का समर्थन किया, लेकिन जब यूपीए की सरकार देश में बनी तो 2009 में इसी उत्तर प्रदेश के सिर्फ 28% हिंदुओं की राय थी कि अयोध्या में मंदिर बने। 2012 में आंकड़ा 31% तक पहुंचा, मगर 14 के बाद मोदी के आते ही ट्रेंड चेंज हो गया और 50% से ज्यादा हिंदू राम मंदिर बनाए जाने के पक्ष में खड़े दिखे। 2019 के एक सर्वे से पता चला कि बीजेपी को सपोर्ट करने वाले हो या विपक्ष को सपोर्ट करने वाले हो, ऐसे करीब 49% लोग राम मंदिर बनाए जाने के पक्ष में थे।
सियावर रामचंद्र की।
कि राम मंदिर को लेकर हिंदुओं में अलख जगाने का काम मोदी ने ही किया। 14 में उसकी शुरुआत की, 19 में उसे आगे बढ़ाया और अब 2024 से ठीक पहले उसे नेक्स्ट लेवल पर ले जाने की तैयारी है।
गत वर्ष हमारा सौभाग्य है, आदरणीय प्रधानमंत्री जी स्वयं इस कार्यक्रम के साक्षी बने उनका मार्गदर्शन, उनका आशीर्वाद यहां आकर के मिला और आज उन्हीं के आशीर्वाद और उनके मार्गदर्शन और नेतृत्व में 500 वर्षों के इंतजार को दूर करते हुए अयोध्या में प्रभु राम के राम जन्मभूमि पर भव्य मंदिर के कार्यक्रम को भी हम सब अपनी आंखों से बनते हुए देख रहे हैं और जनवरी माह के इंतजार में सभी संत, सभी भक्त, सभी श्रद्धालुजन उस इंतजार के लिए अपने आप को तैयार किए हुए हैं।
वैसे देर से ही सही, राम की याद उस कांग्रेस पार्टी को भी आई जिसने प्रभु श्री राम के अस्तित्व पर ही सवाल या निशान लगा दिए थे। राहुल प्रियंका से लेकर हर मोदी विरोधी राम को याद करने लगा, मंदिर मंदिर, द्वारे द्वारे घेरने लगा। लेकिन यह सिर्फ एक सियासी स्टंट था। कांग्रेस ने मोदी से नफरत के चक्कर में हिंदुओं को हेट करना शुरू कर दिया। एक तरह से कांग्रेस को राम, रामराज्य, रामायण वाला फोबिया हो गया। एक वक्त में तो राम नाम से कांग्रेस को इतनी दिक्कत हो गई थी कि कोई भगवान राम का नाम तक ले ले तो कांग्रेस उसे संघी का सर्टिफिकेट दे देती थी, कम्युनल बताने लगती थी, हिंदुत्व का एजेंट डिक्लेयर कर देती थी।
के लिए, एक जीवन को जोड़ने के लिए।
मोदी इसे नेक्स्ट लेवल पर लेकर गए। बीजेपी ने हिंदुओं को एकजुट किया, उनके सेंटिमेंट को टच किया और राम के नाम को मोदी ने हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पॉलिटिकल फोर्स बना दिया, चुनाव जीतने का मंत्र बना दिया।
मुझे बताओ जरा जोर से, कल दीपावली है, फटाका जलाओगे? जरा जोर से बोलो, फटाके जलाएंगे ना, दीप जलाएंगे ना? मगर इस बार मध्य प्रदेश में 3 बार दीपावली मनाना है। अरे मनाएंगे कह देते हो बदनावर वालों, मगर क्यों मनाएंगे मालूम है? मैं बता देता हूं। पहली दीपावली दीपावली के दिन मनानी है, दूसरी दीपावली 3 दिसंबर को भाजपा सरकार बनाकर मनानी है, और तीसरी दीपावली 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कर कर मनानी है।
कांग्रेस भले ही 14 और 19 में मुंह की खाने के बाद अब जाकर राम नाम का जप कर रही हो, लेकिन राम के वजूद को नकारने वाली कांग्रेस को लोग अभी भूले नहीं हैं। कांग्रेस ने जब से अयोध्या को अबंडन किया, नॉर्थ इंडिया के हिंदुओं ने कांग्रेस को अबंडन करना शुरू कर दिया। ये 14 में भी हुआ, 19 में भी हुआ और 24 में भी इसी के संकेत मिल रहे हैं। मोदी ने अभी से हिंट दे दिया है।
कांग्रेस को पिछले 10 साल से पच नहीं रही है। जिस मोदी को ये दिन रात गाली देते हैं, वो ये सब कुछ कैसे कर पा रहा है? यही बात कांग्रेस को खल रही है। इसलिए कांग्रेस देश में अस्थिरता फैलाना चाहती है, अराजकता फैलाना चाहती है। कांग्रेस देश के लिए सिर्फ समस्या पैदा करना जानती है।